नमस्कार मैं स्वातिवर्म आपका स्वागत करती हूँ पबिलिकेशा के स्पोर्स पुलेटर में शुवात करते हैं पहली खबर से सिर्फ दो ओवरों में ही श्रीलंकाई स्पिनल ने क्रिकेट इतियास को हिला डाला श्रिलिकाई क्रिकेट टीम इस समय इंग्लैंड के दोरे पर है और टेस सीरीज में हिस्सा ले रही है इस सीरीज के पहले मैच में कुछ ऐसा हो गया जो अभी तक क्रिकेट इतिहास में नहीं हुआ था और एक काम किया है श्रिलंका के दोस्पिनल धरंजे डी सिल्वा और प्रभात जैसूरिया ने दोनों के दो ओवरों ने ही इतिहास रच डाला दूसरे खेल की खबर की और बढ़ते बता दें कि भार्टरिके के टीम ने हाली में रोहिट शर्मा की कप्तानी में टी-20 वर्ड कप 2024 का खिताब अपने नाम किया था अब रोहिट की नजरे बताओ टीम इंडिया के कप्तान अपने कैवनेट में आई-सी-सी ट्रॉफी की तादाद में साफा करने की है रोहिट ने कहा है कि वर्टी-20 वर्ड कप जीतने के बाद रुपने वाले नहीं है और लगाता ट्रॉफी चीतना चाते है उदर पारेस ओलंपिक दो हजार चौबिस के बाद भारत के स्टार जैविलें थ्रोफ प्लेयर नीरा चोपड़ा का एक बार फिर आक्शन में दिखे उन्होंने लुसाने टायमेंड लीग 24 में सीजन का बेस्ट थ्रोफ किया और वो दूसरे नंबर पर रहे नीरा ने इसी महेने आट अगस को पैरिस ओलंपिक में 89.45 मीटर दूर जैविलें थ्रोफ करते हुए सिल्वर मेडल जीता था नीरे ने लुसाने डायमेंड लीग में अपना बेस्ट थ्रोफ सबसे आकरी यानी छटे प्रियास में किया इसी दौरान अपने आकरी प्रियास में ग्रेनाडा के एंडर्सन पीटर्स ने 90.61 मीटर का थ्रोफ किया और टॉप पर रहे स्पोर्स बॉलेटिन की अगली खबर के और बरतों बता दें भारत के खिलाब टेस्स सीरीज में ऑस्ट्रेलिया एटीम खलेगी डेविड वार्णर की कमी साल के आखरी में भारती टीम आस्ट्रेलिया एद और पर जाएगी जहां दोनों के भी पांच मैचों की टेस्स सीरीज होगी पहला मुकाबरा 22 से 26 नवंबर के बीच पर में खिला जाएगा इस सीरीज में कंगारू टीम को अपने एक स्टार ओपिनर की काफी कमी खलेगी इस प्लेयर का नाम डेविड वार्णर है जिन्हों ने इसी साल इंटरनाशनल क्रिकेट से सन्यास ले लिए लुक करते हैं अगली ख़बर की ओर मिन्नू और प्रिया ने ऑस्ट्रेलिया को 212 रन पर समेटा इस्पिनर्स ने चटका है पूरे 10 विकेट कप्तान मिन्नू मनी और प्रिया मिश्रा ने मिलकर 9 विकेट लिए जिससे ऑस्ट्रेलिया एक ही टीम अनफीशल टेस्ट के पहले एने 100 रन पर दो विकेट गवा दिये हैं पब्लिकेशा को स्पोस्पिलेटन को देखने के लिए लगातार देश विदेश के लेटर सब टेस्ट के लिए यूहीं चूले रहे हैं हमारे साथ